Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है Inorganic Pharmaceutical Chemistry के अंतर्गत astringents, और इस वीडियो में हम लोग astringents का एक जनरल Introduction, इनके mechanism of action, uses इत्यादि के बारे में आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। Astringent जो है वो topical agents होते हैं, ऐसे एजेंट्स जो कि हम अपने स्किन के ऊपर या बॉडी कैविटीज़ के ऊपर या म्यूकस मेम्ब्रेन के ऊपर यूज़ करते हैं। और ये वहाँ पर इन जो मेम्ब्रेन्स की बात कर रहे हैं या जो हम स्किन की बात कर रहे हैं, वहाँ पर उपलब्ध जो सरफेस पे प्रोटीन्स हैं उनका प्रेसिपिटेशन कॉज करते हैं और इस तरीके से अपना एक्शन शो कर पाते हैं। नेक्स्ट, Astringent जो है वो लैटिन वर्ड एड स्ट्रिंजर से लिया गया है और इसका मतलब होता है टू बाइंड फास्ट, यानी कि जो भी सरफेस के प्रोटीन्स हैं उनको तेज़ी से एक दूसरे के साथ जोड़ना और जोड़ करके अपने एक्शन को क्या करना, दिखाना। Astringent को हम कह सकते हैं कि ये, आ, पे, आ, जो सरफेस के प्रोटीन का प्रेसिपिटेशन कर रहा है उसकी वजह से सॉफ्ट टिश्यूज़ में लोकल स्तर पे जहाँ पे लगाया जा रहा है, ये नहीं कि आपने, आ, लगाया हाथ में और ये अंदर जा कर के कुछ कर रहा है, नहीं, ये जिस जगह पे आप लगाओगे लोकली वहीं पर कंस्ट्रिक्शन कॉज करेगा, यानी कि कंस्ट्रिक्शन या सिकुड़न, सिंक्रेज, यानी कि सिंक करेगा उस जगह को, ताकि वहाँ पर ड्राइनेस उत्पन्न हो और वो जो एरिया है वो क्या हो जाए, जो सिकुड़ा, सिकुड़न वहाँ पर उपलब्ध हो। नेक्स्ट, ये जो astringents हैं इन्हें हम ड्राइंग एजेंट्स भी बोलते हैं, क्योंकि जब ये प्रेसिपिटेट को, सॉरी, प्रोटीन को प्रेसिपिटेट करते हैं और सिंकेज करते हैं या कंस्ट्रक्शन करते हैं किसका, हमारी स्किन का, तो उस जगह पे जो भी कुछ लिक्विड है, चाहे वो ऊपर से अंदर की तरफ नहीं जा सकता, अंदर से बाहर की तरफ नहीं आ सकता, एक तरीके से बैरियर का काम करते हैं और स्किन का क्या होता है, ड्राइनेस स्किन में या हार्डनेस जो है, दोनों चीज़ जो है वो हम प्रोड्यूस कर पाते हैं। ये जो एजेंट्स हैं ये सरफेस के प्रोटीन को ही सिर्फ प्रेसिपिटेट करते हैं, जो कि लोकली जहाँ पर यूज़ किया जाता है वहीं पर ये डीपर इफेक्ट नहीं शो करते या होस्ट टिश्यू जो है उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं डालते कि होस्ट टिश्यू के अंदर जो प्रोटीन है उसको प्रेसिपिटेट करें और आपके जो नॉर्मल फंक्शनिंग है टिश्यूज़ की उसको रोकें, ऐसा नहीं करते। ये सिर्फ सरफेस पर जो प्रोटीन्स होते हैं उन्हीं को प्रेसिपिटेट करते हैं। इसके अलावा ये, ये ऐसा क्यों कर पाते हैं, क्योंकि जो इनकी पेनिट्रेशन पावर है, यानी कि एब्जॉर्ब होने की जो इनकी क्षमता है वो बहुत ही कम है। यानी अगर आप इसको स्क्रीन पे लगाएंगे तो ये अंदर की तरफ धंस नहीं सकते या अपने इफेक्ट को नहीं शो कर सकते, डीपर इफेक्ट इसलिए यहाँ पर नहीं पाए जाते। और ये कहाँ पे लगा हम सकते हैं, जो भी हमारी डैमेज स्किन हो वहाँ पे हम लगा सकते हैं या म्यूकस मेम्ब्रेन के ऊपर इनका प्रयोग किया जा सकता है। जैसे कभी आपको माउथ वगैरह में अल्सर्स वगैरह हो सके वहाँ पर भी हम लोग ले सकते हैं। जैसे कि alum, हम लोग alum से फिटकरी का जो पानी है उससे हम लोग कुल्ला करते हैं तो हमें आराम मिलता है। तो यही सब इनका काम है। और ये जो जितनी भी चीज़ें इन्होंने अभी तक बताई कि ये प-, प्रो-, जो प्रोटीन्स हैं सरफेस पे उनके प्रेसिपिटेशन कॉज कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो भी ब्लड कैपिलरीज हैं वहाँ पे वो क्या हो जा रही हैं, सिंक हो जा रही हैं, दब जा रही हैं। अगर कोई मान लीजिए कोई पाइप फट गया है, वहाँ से पानी निकल रहा है, तो आप क्या करते हैं, उसको दबा देते हैं। उसके दबाने की वजह से क्या होता है कि वहाँ से वो पानी निकलना बंद हो जाता है। ठीक उसी तरीके से छोटी-छोटी कैपिलरीज हैं, छोटे ब्लड वेसल्स हैं, अगर उनमें कोई आपको कट लग गया, छोटा मोटा घाव हो गया, तो वहाँ से ब्लड निकल रहा है और अगर ये Astringent हम वहाँ पे लगा दें तो सरफेस प्रोटीन को प्रेसिपिटेट करके वो उसकी सिंकेज या कंस्ट्रिक्शन वहाँ पे कॉज करेंगे, जिसकी वजह से ब्लड का बहना क्या हो जाएगा, रुक जाएगा और ये अपना एक्शन दिखा पाएंगे। और ऐसे ही कंपाउंड्स को हम क्या कहते हैं, astringents कहते हैं। अब बात करते हैं Mechanism of action की। तो जो astringents हैं वो देखिए किस प्रकार से काम करते हैं, वो प्रोटीन को प्रेसिपिटेट करते हैं सरफेस पे जो प्रोटीन्स होते हैं उनको। अब ये चीज़ जो है हम लोगों ने डिस्कस किया था माइक्रोबायोलॉजी में, सॉरी माइक्रोबायोलॉजी कह रहे हैं, जब हम लोग एंटी माइक्रोबायल एजेंट्स की बात कर रहे थे वहाँ पे अभी हमने प्रोटीन प्रेसिपिटेशन Mechanism को देखा था। तो क्या करते हैं Astringent जो भी हैं हमारे, चाहे वो zinc sulphate हो, एल्यूमिनियम के जो भी अ, अ, क्या नाम है कंपाउंड्स हैं, alum है हमारा, ये सब में जो है कोई ना कोई मेटल होता है, ठीक। ये मेटल्स जो, जो इनऑर्गेनिक astringents की बात कर रहा हूँ मैं, तो ये जो, अ, मेटलिक चीज़ें हैं उसके अंदर वो जाकर के प्रोटीन में, अ, क्या करेगी, कॉम्प्लेक्सेशन कॉज कर देंगे और उस कॉम्प्लेक्सेशन की वजह से प्रोटीन का प्रेसिपिटेशन एक से दूसरे, अ, प्रोटीन के साथ या अमीनो एसिड के जुड़ने की वजह से होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से जब ये प्रेसिपिटेशन होता है तो एक कवर बनेगा, एक लेयर बनेगी, अ, on the surface of the cell या फिर टिश्यू, ठीक। और इसकी वजह से जब ये लेयर बन जाएगी तो क्या होगा कि जो आपकी टिश्यू है वो इम्परमेबल हो जाएगा for the passage of fluid either direction, अंदर से बाहर की तरफ या बाहर से अंदर की तरफ, वहाँ किसी प्रकार के किसी भी फ्लूइड का पैसेज जो है वो क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। इस वजह से वाटर लॉस नहीं होगी, हमारी स्किन ड्राई हो जाएगी। अगर, अ, एडिमा है, कहीं पर कोई पानी, अ, अ, जम गया है या फूल गई है वो जगह या इन्फ्लामेशन हो गया है, इन सभी जगहों में ये क्या करेगा, इस प्रकार से अपना, अ, आपको आराम पहुंचाएगा। क्योंकि अगर ये इन्फ्लामेशन भी हो गया है या एडिमा हो गई है जहाँ पे फ्लूइड एक्युमुलेट हो रहा है, और अगर हम इसका एप्लीकेशन करेंगे तो सेम चीज़ ये कर करके उनके फ्लूइड को आने से क्या करेगी, रोकेगी, जाके इन्फ्लामेशन और एडिमा में भी आपको आराम मिलेगा। और अगर कोई छोटे कट्स या वुंड्स हैं तो जैसा मैं अभी मैंने बताया इस प्रकार से वो प्रोटीन के, अ, सरफेस प्रोटीन को प्रेसिपिटेट करके वहाँ से ब्लीडिंग को भी क्या कर सकता है, रोक सकता है, और इसलिए हम लोग इसका प्रयोग करते हैं। आपने देखा होगा कि जब भी आप, अ, सैलून वगैरह में जाते हैं और, अ, शेविंग वगैरह जो लोग कराएंगे तो वहाँ पर, अ, शेविंग करने के बाद आफ्टर शेव लोशन कर, यूज़ करते हैं, उसमें Astringent पड़े होते हैं। अ, कई जगह पे फिटकरी यूज़ की जाती है, अभी बहुत ज़माने पहले तो यही यूज़ किया जाता था फिटकरी, तो उससे भी क्या होता है, फिटकरी जो alum है आपका वो क्या करता है, सेम काम करता है, और अगर कोई छोटा मोटा कट लगा है तो वहाँ से ब्लड का रहना निकलना रुक जाता है। सो, जो भी प्रॉपर्टीज़ अभी हमने astringents की देखी वो हम लोग यूज़ कर सकते हैं प्रिवेंट करने के लिए किसी भी प्रकार की ब्लीडिंग जो कि माइनर कट्स या उनसे हो पा रही है, घाव से या छोटे मोटे कट लगे हैं उनसे, और, अ, किस प्रकार से, ताकि वो ब्लड की कैपिलरीज और जो ब्लड वेसल्स हैं उनका कंस्ट्रिक्शन या उनमें सिंकेज ला के लेके आते हैं और अपना एक्शन जो है ये शो करते हैं। अब यूजेस की बात करें कि astringents को हम कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, तो ये तो सबसे पहला यूज़ हो गया कि अगर कोई स्मॉल कट्स या उन लग रहे हैं, अ, घाव हैं छोटे या छोटे मोटे कट, अब ये नहीं कि बहुत बड़ा कोई घाव हो गया है तो उसमें ये काम नहीं करेंगे, छोटे मोटे घाव की बात हो रही है तो वहाँ पर से जो ब्लीडिंग हो रही है उसको तुरंत स्टॉप करने के काम में आ सकता है। इसके साथ ही साथ जो इन्फ्लैम्ड एरिया है, जो कि जहाँ पे इन्फ्लामेशन हो गया है, सूजन हो गई है, ऐसी जगहों पर ये ब्लड सप्लाई को रिस्ट्रिक्ट करते हैं, क्योंकि ये प्रोटीन प्रेसिपिटेट कर देंगे तो फ्लूइड का बहना रुक जाता है और जिसकी वजह से इन्फ्लामेशन में रिडक्शन होती है, पेन वगैरह में आपको आराम मिल जाता है। इसके साथ ही साथ ये एंटी परस्पेंट एक्टिविटी भी शो करते हैं। एंटी परस्पेंट्स हम उन एजेंट्स को कहते हैं जो कि स्वेटिंग, यानी अगर स्किन में जो पोर्स हैं वहाँ पे अगर प्रोटीन का प्रेसिपिटेशन होगा तो जो एक्सेसिव स्वेटिंग हो रही है, पसीना बहुत ज़्यादा निकल रहा है, वो निकलना बंद होगा। और जो पसीने को निकलने से रोकते हैं उन्हीं एजेंट्स को हम क्या कहते हैं, एंटी परस्पेंट्स। तो ये जो हमारे astringents होते हैं ये भी एंटी परस्पेंट्स के तरीके से काम करते हैं, इसीलिए हम इन्हें डिओड्रेंट्स वगैरह में यूज किए जा सकते हैं। डिओड्रेंट्स का काम आपको महकाना नहीं है, डिओड्रेंट्स का काम है एंटी परस्पेंट्स करना, यानी कि वो एक्सेसिव मात्रा में जो प्रोटीन्स निकल, सॉरी, स्वेट निकल रहा है उस स्वेट को रोके by the precipitation of protein, और आपके शरीर में पानी की कमी ना हो, जो माइक्रोब्स हैं उनको भी वो क्या कर सकें, मार सकें, ये इनका काम है। इसके साथ ही साथ ये किस प्रकार से काम करते हैं, जो हमारे आ, क्या नाम है, दो काम है। एक तो ये जो हमारे स्किन में पोर्स हैं उनको कॉन्स्ट्रिक्ट करेगा ताकि जो है स्वेटिंग ना हो। दूसरा, क्योंकि ये astringents हैं, इस पर मैंने पहले कहा मेटल्स हैं, तो ये माइक्रोब्स का भी प्रोटीन प्रेसिपिटेशन कर सकते हैं, जिसकी वजह से माइक्रोब्स को डिस्ट्रॉय करते हैं और आपको जो पसीने से होने वाली प्रॉब्लम है, यानी पसीना बह रहा है तो वहाँ पे माइक्रोब्स होंगे और वो बदबू पैदा करते हैं। ये दोनों चीज़ों को ये ख़त्म कर सकता है, इसीलिए हम इसे काम में लाते हैं डिओड्रेंट्स में। इसके साथ ही साथ ये कहीं पर छोटे मोटे चोट लगा हो, हीलिंग के काम में आ सकता है, यानी कि स्किन की हीलिंग मतलब घाव के भरने की क्षमता को ये प्रमोट करता है। दूसरा, स्किन को हार्ड बनाता है। स्किन के हार्ड बनाने से क्या होता है कि स्किन अगर आपकी हार्ड हो जाए, मान लीजिए कोई स्किन जैसे सुकड़ी हुई है, अब ये इस प्रकार से सुकड़ा हुआ है, अगर इसको हम हार्ड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, थोड़ा सा फैल जाएगा और अच्छा दिखने लगेगा। इसलिए हम लोग जो है कॉस्मेटिक्स वगैरह में भी प्रयोग करते हैं। साथ ही साथ ये डायरिया के मैनेजमेंट में भी प्रयोग किया जाता है, क्योंकि अगर इन्फेक्शन हो रहा है इनर वॉल्स ऑफ इंटेस्टाइन में तो वहाँ पर ये प्रेसिपिटेशन कॉज करेगा सरफेस प्रोटीन्स का, और उस इन्फेक्शन से जो भी माइक्रोबियल इन्फेक्शन है उनसे आपको क्या करेगा, बचाएगा। इसलिए हम लोग डायरिया के मैनेजमेंट में भी इसका प्रयोग कर। एथलीट्स के द्वारा भी ये हमारे जो astringents होते हैं वो यूज़ किए जाते हैं to the hardening of their skin. जो भी ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि अपने फीट्स का, जैसे कि दौड़ने और जैसे ओलंपिक्स वगैरह में जो लोग खेलते हैं, जो हाथ से यूज़ करते हैं, शॉटपुट वगैरह जो लोग खेलते हैं, वो अब सभी खिलाड़ी जो हैं अपने हाथों में ये लगा करके, हाथों और पैरों में अपने astringents को लगा करके वहाँ की स्किन को हार्ड करते हैं ताकि उनको खेलते समय किसी प्रकार की चोट न लगे और उनकी पकड़ जो है वो अच्छी बन पाए। नेक्स्ट, ये जो है थोड़े बहुत इसमें एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं हमारे astringents में, इसीलिए जो है ये एंटी माइक्रोबियल एक्शन भी अपना शो करते हैं और माइक्रोब्स वगैरह को दूर करने के भी काम में आते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इनके कुछ examples की जो आपके सिलेबस में भी हैं और जिनके बारे में आपको पढ़ना चाहिए। आ, कुछ जो examples हैं astringents के वो हैं हमारे zinc sulphate, जिंक के कंटेनिंग कंपाउंड, लाइक जिंक क्लोराइड ऑल्सो, कुछ potash alum वगैरह जिसमें एल्युमिनियम है जैसे एल्युमिनियम क्लोराइड और एल्युमिनियम एसिटेट ईटीसी, ये सब बहुत ही अच्छे astringents के तरीके से, इनऑर्गेनिक astringents के तरीके से हमारे आ, आजकल हमारे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स में या इस प्रकार से भी यूज किए जाते हैं। तो ये था आज का टॉपिक हमारा astringents, जहाँ पे हमने astringents को आसान तरीके से समझने की कोशिश की। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर कीजिए। इसका जो PDF का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।